Hello friends, I am Mankit. स्वागत है आपका अपने YouTube channel mankit72 way to success में। फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आपकी ज्वाइनिंग आएगी, जैसे ही आपका लिस्ट लग जाएगी उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग आएगी, ठीक है। तो आज लिस्ट <coughs> लगी थी और सही हिसाब से कल आपकी ज्वाइनिंग हो जानी चाहिए थी। अब वैसा ही हुआ है। देखिए मीटिंग हुई थी लेकिन उसका जो कंक्लूजन था कि काम बाद में करेंगे, ठीक है, वो आज ही निपटा दिया गया। सारा काम आपका आज ही कर दिया गया है। और जितने बच्चों के मेरे पास नंबर है भाई, कॉन्टैक्ट नंबर है, उन सबको मैं कॉल कर कर बोल दूंगा, आप भी बोल देना। कल भाई बायोमेट्रिक है, अभी नोटिस दिखा देता हूँ, कल से ज्वाइनिंग है, ठीक है, बायोमेट्रिक होगी, उसके बाद सारा काम होगा। तो आप लोगों के लिए नोटिस अभी बता देता हूँ, सभी के लिए खुशखबरी है भाई, सभी के लिए खुशखबरी है। आपके पास जिसका भी कॉल, जिसका भी मोबाइल नंबर है, आप लोग उनको इन्फॉर्म कर देना भाई, आप लोग उनको इन्फॉर्म कर देना, ठीक है। मैं भी जितने कॉन्टैक्ट नंबर मेरे पास है मैं सभी को ट्राई करूंगा उनको फ़ोन करने की, जिनके यहाँ नेट बंद है, बाकी सबको तो मिल जाएगी भाई सुविधा। ओके यस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं क्या है उस नोटिस में, और आपके लिए जितनी सुविधाएं हैं वो मैं बता दूंगा कल के लिए। कुछ साथी हड़बड़ाहट में गड़बड़ ना कर जाए, वो भी बता दूँ। तो देखिए भाई, मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है ए टू जेड कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना। रीज़न ये है शेयर करने का कि हो सकता है कोई साथी सो गया हो जिसको ना पता हो अभी, और अगर आप ग्रुप में शेयर कर दोगे तो कोई ना कोई वही किसी का रिलेटिव इन्फॉर्म कर देगा उनको। तो हर ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कर देना। It's my request to all of you. Okay, सिर्फ यही वीडियो कह रहा हूँ मैं इसीलिए, अदरवाइज मैं कभी वीडियो को सिर्फ एक बार बोलता हूँ शेयर कर देना, उसके बाद नहीं कहता। तो देखिए कल आप लोगों को भाई सभी को ये देख सकते हैं आप लोग, please refer when message selection for the post of constable GD male and female, ठीक है, female constable HAP Durgaon against advertise चार बटे दो हज़ार बीस कैटेगरी नंबर एक। Panchkula is required to intimate the concerned candidates immediately with the direction to report Vachar stadium Madhuban by tomorrow तेरह फैब को आठ बजे, ठीक है। In connection with their biometric, इनका क्या होगा भाई, जाते ही बायोमेट्रिक होगी भाई, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगी, ठीक है, इन सभी की स्पेशली इसीलिए बुलाया गया इनको। लिस्ट में भाई अब क्या कर दिया, अठारह बच्चे और ऐड कर दिए, अठारह सौ चौवन प्लस अठारह यहाँ पर लिखा हुआ है, तीन सौ उन्नीस प्लस दस, तीन सौ उनतीस, क्योंकि जो आज थे गए थे उनका शायद सोल्यूशन साथ में ही कर दिया गया है, जो भी इन्होंने अपडेट किया है, ठीक है। PDF format are enclosed here with the further necessary action, kindly ensure strict compliance with well in time accordingly. तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ भाई, ठीक है, आप लोगों को एक चीज़ अभी से बता देता हूँ सभी साथियों को कि भाई ऐसा ना हो, जो साथी दूर के हैं ना उनको कुछ चीज़ें बता देता हूँ अभी के अभी, आप लोग बाद में ना परेशान हो इसलिए बता रहा हूँ। एक फ़ोटो स्टेट वाला वही वही मिल जाएगा, और कल आपको बुलाया बायोमेट्रिक के लिए है, लेकिन अपने डॉक्यूमेंट साथ ले जाना भाई, ठीक है, ये मेरा मानना है, डॉक्यूमेंट साथ ले जाना जो इसमें कहीं नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें कहीं नहीं लिखा हुआ, लेकिन मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि आप लोग अपने डॉक्यूमेंट साथ ले जाना, ओके। और ज़रूरत पड़ेगी तो वहाँ से फ़ोटो स्टेट करवा लेना। डॉक्यूमेंट में क्या क्या है, वही आपकी सारी चीज़ें, फॉर्म आपका, ठीक है, जो आपने अप्लाई किया था वो ना हो तो भी निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है उसकी। तो आपका roll number P S T P M T का अगर है तो आपके पास, ठीक है, नहीं तो उनके पास भी मिलेगा आपका डाटा। और बाकी आपके डॉक्यूमेंट्स टेंथ ट्वेल्थ, ठीक है, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन जो भी है, कास्ट सर्टिफिकेट आपका जो भी, Haryana रेजिडेंस, ठीक है, और सोशियो इकोनॉमिक्स का भी आपको डिक्लेरेशन साथ लेकर जानी पड़ेगी, सोशियो इकोनॉमिक्स की डिक्लेरेशन साथ लेकर जानी पड़ेगी अगर वहाँ पर आपको नीड होती है तो। ये सारी चीज़ें समझ में आ गई आप लोगों को, ठीक है। और दूसरी चीज़, वहीं पर वहीं पर आपको फ़ोटो स्टेट की शॉप मिल जाएगी। काफ़ी साथी जिनका पॉसिबल हो पाए भाई यहीं से करवा कर जाना, अगर किसी की रह जाती है तो भाई अभी परेशान मत होना, ठीक है। ये इसमें ये बताया गया है कि बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन है, लेकिन डॉक्यूमेंट्स की मैं आपको बोल रहा हूँ इसीलिए। और सभी को इन्फॉर्म कर देना भाई, आपके नॉन में जो भी हो उनको इन्फॉर्म कर देना, कोई आपका रिलेटिव लगा, क्योंकि पता तो आपको चल गया होगा कि लिस्ट में नाम है, तो उनको इन्फॉर्म कर देना। जिसका कॉन्टैक्ट नंबर मेरे पास है मैं ट्राई करूँगा उनको अभी बता दूँ, ओके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। सभी के लिए खुशखबरी है भाई, अपना रेडी रहिए सभी। नेक्स्ट जो भी अपडेट होगी टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी। अभी मैंने टेलीग्राम पर डाल दिया था, मैं बाहर था और मेरे यहाँ भी भाई जींद में भी नेट नहीं चल रहा है, ठीक है। मैं बाहर था, घर तो चलिए वाईफाई की सुविधा है, ऑफिस में भी वाईफाई की सुविधा है, लेकिन मैं बाहर था तो इस वजह से नहीं बना पाया था। टेलीग्राम पर ये पोस्ट कर दी थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।